देखो दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे TNPL 2023 के मैच नंबर 9 की ड्रीम 11 टीम और ड्रीम 11 प्रेडिक्शन के बारे में। और देखो दोस्तों, ये वाला मैच खेला जाएगा Lyca Kovai Kings versus Chepauk Super Gillies यानी LKK vs CSG के बीच। और देखो दोस्तों, ये वाला मैच खेला जाएगा एनपीआर कॉलेज क्रिकेट ग्राउंड 19 जून को शाम को सात बज के पंद्रह मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। देखो दोस्तों, इस मैच के अंदर हम हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखेंगे ताकि अगर कोई नया प्लेयर भी खेले ना तो भी आपको टीम बनाने में आसानी हो। और दूसरी चीज देखो दोस्तों, कुछ ऐसे प्लेयर के बारे में बताएंगे जो आपके लिए जीएल में डिफरेंशियल रह सकते हैं। तो देखो दोस्तों, वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। वहीं देखो दोस्तों, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा हमारे टेलीग्राम का, तो लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम पे आपको टॉस होने के बाद अपडेट प्रोवाइड की जाएगी। वहीं अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज यार इस वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हो। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एनपीआर कॉलेज ग्राउंड के ऊपर इन दोनों टीमों का लास्ट ईयर परफॉर्मेंस कैसा था। देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर अगर हम बात करें ना, लाइका कोवई किंग्स यानी LKK की टीम ने दो मैच खेले थे। पहला मैच खेला था मदुरई के खिलाफ, वो मैच LKK की टीम दो विकेट से हार गई थी, लेकिन उस मैच में LKK की तरफ से जे सुरेश कुमार ने 46 रन बनाए थे, यू मुकलेश ने 50 रन बनाए थे और शाहरुख खान ने 4 विकेट लिए थे। हालांकि देखो दोस्तों, यू मुकलेश ने पहले मैच के अंदर भी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, लेकिन बैटिंग थोड़ा नीचे करने आते हैं। अगर LKK के टॉप ऑर्डर के एक दो प्लेयर जल्दी आउट होते हैं ना, तो यू मुकलेश ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल निकल के आ सकता है, लेकिन इनके टॉप ऑर्डर के बैट्समैन भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। वहीं देखो दोस्तों, दूसरा मैच था सेलम स्पार्टन्स के साथ इस ग्राउंड के ऊपर 2022 के अंदर, और वो मैच LKK यानी लाइका कोवई किंग्स की टीम 8 विकेट से जीत गई थी। और उस मैच के अंदर जे सुरेश कुमार ने 64 और साई सुदर्शन ने 56 रन बनाए थे और ये दोनों प्लेयर कैप्टन वाइस कैप्टन बन के निकले थे। वहीं देखो दोस्तों, अगर हम चेपोक सुपर गिलीज की बात करें तो सीएसजी की टीम ने इस ग्राउंड के ऊपर लास्ट ईयर एक मैच खेला था आरटीडब्ल्यू के खिलाफ। वो मैच सीएसजी की टीम 44 रन से जीत गई थी और उस मैच में सीएसजी की तरफ से एन जगदीशन ने 15 रन, यू शशिदेव ने 65 रन और हरीश एस कुमार ने 3 विकेट लिए थे। देखो दोस्तों, लास्ट ईयर you Sasidev है ना, वो 4 नंबर पे बैटिंग करने आते थे, इसी वजह से उन्होंने इस मैच के अंदर 65 रन बनाए थे। लेकिन इस साल उनका बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे कर दिया गया है, तो अगर फिर से 4 नंबर पे बैटिंग करने आए तो इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, अदरवाइज टीम में लेने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये इन दोनों टीमों का इस ग्राउंड के ऊपर रिकॉर्ड देखने को मिला था।
लास्ट ईयर। अब देखो दोस्तों, अगर एनपीआर कॉलेज ग्राउंड की पिच का थोड़ा अंदाजा लगाए ना, तो last year Tamil Nadu premier league में सात मैच खेले गए थे, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम दो और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने पांच मैच जीते थे और फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ अट्ठावन रन देखने को मिला था। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग चीज क्या थी, इन सात मैचों के अंदर इक्यासी विकेट गिरे थे, जिसमें बावन विकेट फास्ट बॉलर और इक्कीस विकेट स्पिनर को मिले थे। यानी यहाँ पे फास्ट बॉलर का भी एक अच्छा खासा रोल देखने को मिल सकता है स्पिनर के साथ साथ। हालांकि पीछे के जो मैच खेले गए थे ना एस आर एन कॉलेज के ग्राउंड के ऊपर, वहां पे फास्ट बॉलर इतना डोमिनेट नहीं कर रहे थे, लेकिन इस ग्राउंड के ऊपर फास्ट बॉलर भी आपको डोमिनेट करते हुए दिख सकते हैं। बाकी देखो दोस्तों, पिच के रिगार्डिंग कोई भी और इंफॉर्मेशन आएगी ना, वो मैं आपको Telegram के ऊपर प्रोवाइड कर दूंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके आज से ज्वाइन कर सकते हो। अब देखो दोस्तों, हम बात कर लेते हैं Lyca Kovai Kings की आपको क्या पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है इस मैच के अंदर। देखो दोस्तों, Lyca Kovai Kings ने अब तक TNPL 2023 के अंदर दो मैच खेले हैं, जिसमें से एक मैच जीता है और एक मैच हारा है। अगर इनकी प्लेइंग इलेवन की बात करें तो बी सचिन और जे सुरेश कुमार ओपनिंग करने आते हैं। हालांकि बी सचिन लास्ट के दोनों मैचों में फ्लॉप हो गए थे, तो ऐसे में इनकी टीम इस प्लेयर के ऊपर एक दो प्लेयर का चेंज कर सकती है। जैसे अगर इसका रिप्लेसमेंट की बात करें ना, तो एस सुजय इसकी जगह खेलने आ सकते हैं और ओपनिंग करने भी आ सकते हैं। उसके बाद कभी कभार इनकी टीम अतीकुर रहमान को भी ओपनिंग करने भेज सकती है। बाकी अभी के लिए हम बी सचिन और जे सुरेश कुमार को ओपनर मान के चल रहे हैं और तीन नंबर पे साई सुदर्शन, यानी ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो राम अरविंद, यू मुकलेश, शाहरुख खान, एम मोहम्मद और किरण आकाश तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो के गौतम थमराई, जे सुब्रमण्यम, मणिमरण सिद्धार्थ, किरण आकाश, एम मोहम्मद, शाहरुख खान और यू मुकलेश, इनकी तरफ से ये सात बॉलर ऑप्शन देखने को हमें मिलते हैं। जिसमें से देखो दोस्तों, अगर हम बात करें ना, तो किरण आकाश के हाई चांस है अपने पूरे चार ओवर की बॉलिंग करेंगे। एम सिद्धार्थ लास्ट के दोनों मैचों में अपने पूरे चार चार ओवर की बॉलिंग कर रहे हैं, लेकिन विकेट नहीं मिल रहा है। उसके बाद देखो दोस्तों, अगर हम बात करें तो शाहरुख खान दो से तीन ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं, एम मोहम्मद तीन से चार ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं, यू मुकलेश एक दो ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं। उसके बाद के गौतम थमराई है ना, ये पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करने आएगा। अगर इसको पावर प्ले में विकेट मिल गया फिर ये ज्यादा ओवर की बॉलिंग कर सकता है। और अगर पिच में स्पिनर को मदद हुई तो जे सुब्रमण्यम भी बॉलिंग कर सकते हैं, right arm leg break spin bowling कर लेते हैं। अब देखो दोस्तों, इनकी तरफ से अगर हम सेफ ऑप्शन की बात करें तो साई सुदर्शन को हर कोई बंदा लेगा, लगातार दो मैचों में 80 प्लस रन बना चुके हैं। उसके बाद जे सुरेश कुमार ने लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, ओपनिंग करने आते हैं, विकेट कीपिंग भी करेंगे, इसको भी हर कोई बंदा लेगा। उसके बाद अगर हम बात करें तो शाहरुख खान को हर कोई बंदा लेगा, बॉलिंग बैटिंग दोनों करेगा। एम मोहम्मद को हर कोई बंदा लेगा, किरण आकाश को हर कोई बंदा लेगा और के गौतम थमराई को हर कोई बंदा लेगा। यानी इन छह प्लेयरों के ऊपर हर कोई बंदा फोकस करने वाला है। एक बार मैं फिर से इनके नाम आपको बता देता हूं जो सेफ कैटेगरी में आ रहे हैं: जे सुरेश कुमार, साई सुदर्शन, शाहरुख खान, एम मोहम्मद, किरण आकाश और के गौतम थमराई। अब देखो दोस्तों अगर ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से जाए ना तो अगर फिर से बी सचिन को मौका मिलता है ना, हालांकि रिकॉर्ड खराब है लेकिन एक चीज याद रखना, ओपनिंग करने आते हैं। और अगर यहाँ पे बाई चांस LKK की टीम सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करे ना तो ये प्लेयर थोड़ा इंपॉर्टेंट भी रह सकते हैं। उसके बाद राम अरविंद, देखो दोस्तों राम अरविंद वैसे तो चार नंबर बैटिंग करने आते हैं लेकिन इस प्लेयर को भी ओपनिंग में शिफ्ट किया जा सकता है। लास्ट मैच में 18 रन बनाए थे लेकिन इस मैच में अगर बैटिंग करने का मौका मिलता तो इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। उसके बाद देखो दोस्तों एक और बात बता दूं, अगर LKK की टीम पहले बैटिंग करे ना तो राम अरविंद को आप जीएल के अंदर ट्राई कर सकते हो, क्योंकि उस केस के अंदर ये प्लेयर थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट निकल के आ सकता है। उसके बाद देखो दोस्तों मणिमरण सिद्धार्थ है ना, ये अपने पूरे चार चार ओवर की बॉलिंग कर रहा है लेकिन विकेट नहीं निकाल रहा है, जीएल का डिफरेंशियल ऑप्शन निकल के आ सकता है। बाकी देखो दोस्तों हाई चांस है यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी। बाकी कोई और चेंज होगा तो मैं आपको Telegram पे बता दूंगा। इनका इंपैक्ट प्लेयर शायद या तो वी युद्धेश्वरन होगा अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करेगी तो, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी तो उस केस के अंदर इनका इंपैक्ट प्लेयर या तो बी सचिन हो सकता है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट दिख रहा है, या राम अरविंद हो सकता है। ये चीज हम बाद में Telegram पे डिस्कस कर लेंगे टॉस होने के बाद। अब देखो दोस्तों हम बात कर लेते हैं सीएसजी यानी चेपोक सुपर गिलीज की आपको क्या पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों सीएसजी की तरफ से एन जगदीशन और प्रदोष रंजन पोल ओपनर, तीन नंबर पे बाबा अपराजित, ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो एस हरीश कुमार, संजय यादव, राजगोपाल सतीश और यू शशिदेव तक बैटिंग कर लेते हैं। बॉलिंग की बात करें तो राहिल शाह, रोकी भास्कर, रामलिंगन रोहित, एम सिल्बासरन, एम विजू अरुल, पांच बॉलर ये। छठा बॉलिंग ऑप्शन के पास संजय यादव है, सातवां बॉलिंग ऑप्शन के पास एस हरीश कुमार है। इनकी टीम भी सात बॉलिंग ऑप्शन के साथ जा रही है। अब देखो दोस्तों इनका इंपैक्ट प्लेयर बता देता हूं। अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है उस केस के अंदर इनका इंपैक्ट प्लेयर कोई बॉलर होगा जो मोस्ट प्रोबेबली रोकी भास्कर हो सकता है या फिर यहाँ पे हो सकता है रामलिंगम रोहित। लेकिन अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी तो उस केस में इनका इंपैक्ट प्लेयर प्रबोध रंजन पोल होगा जो सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करने आ सकता है। बाकी देखो दोस्तों हाई चांस आपको यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी सीएसजी यानी चेपोक सुपर गिलीज की तरफ से। अब देखो दोस्तों हम कर लेते हैं प्लेयर कंपैरिजन। प्लेयर कंपैरिजन हम सेक्शन वाइज करेंगे। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन की बात कर लेते हैं। हमारे पास Lyca Kovai Kings की तरफ से J Suresh Kumar wicket keeper opening करने आते हैं। लास्ट मैच में 33, उससे पहले 11 रन। इस ग्राउंड के ऊपर दो मैचों में 110 रन है, 55 की एवरेज है और सीएसजी के खिलाफ दो मैचों में सैंतीस रन है। उसके बाद है राम अरविंद चार नंबर बैटिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में अठारह रन बनाए थे। वहीं देखो दोस्तों सीएसजी की तरफ से हमारे पास है एन जगदीशन, ओपनिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में तेरह रन, उससे पहले पैंतीस रन। इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में पंद्रह रन है और Lyca Kovai Kings के खिलाफ तीन मैचों में छियासी रन है। वहीं प्रबोध रंजन पोल की बात करें, ओपनिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में बनाए थे इस प्लेयर ने पच्चीस रन, उससे पहले एक मैच में अट्ठासी रन बनाए थे। वहीं मुकेश कुमार इसको खेलने का मौका नहीं मिलेगा। अगर देखो दोस्तों सेफ ऑप्शन की बात करो तो फर्स्ट चॉइस एन जगदीशन है, दूसरा ऑप्शन अभी के लिए मैं जे सुरेश कुमार के साथ जा रहा हूं। लेकिन अगर यहाँ पे सीएसजी की टीम सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करे फिर आप प्रदोष रंजन पोल को ले सकते हो ग्रैंड लीग के अंदर रिस्की ऑप्शन के तौर पे। और अगर यहाँ पे LKK की टीम पहले बैटिंग करे उस केस के अंदर आप राम अरविंद को भी मौका दे सकते हो जीएल की टीम के अंदर। बाकी जे सुरेश कुमार और एन जगदीशन बिल्कुल सेफ ऑप्शन है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बैटिंग के बारे में। देखो दोस्तों बैटिंग हमारे पास Lyca Kovai Kings की तरफ से बी सचिन ओपनिंग करने आते हैं, जीरो और दो रन बनाए लास्ट के दो मैचों में। हालांकि फॉर्म थोड़ी खराब है, लेकिन अगर LKK की टीम चेंज करे ना उस केस के अंदर जीएल में थोड़ा इंपॉर्टेंट रह सकता है। उसके बाद साई सुदर्शन की बात करें, तीन नंबर बैटिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में नब्बे, उससे पहले छियासी, कमाल के फॉर्म में चल रहे हैं। शाहरुख खान की बात करें, छह नंबर बैटिंग करने आते हैं, पहले मैच के अंदर पच्चीस रन बनाए थे, तीन विकेट लिए थे, लास्ट मैच में सत्रह रन बनाए थे, एक विकेट लिया था। और इस ग्राउंड के ऊपर लास्ट ईयर दो मैच खेले थे, जिसमें से एक मैच में चार विकेट भी निकाले थे। उसके बाद देखो दोस्तों हमारे पास LKK की तरफ से यू मुकलेश। देखो दोस्तों यू मुकलेश बैटिंग थोड़ा नीचे करने आते हैं, पहले मैच में तैंतीस रन एक विकेट लिया था, दूसरे मैच में पंद्रह रन बनाए थे, लेकिन इस ग्राउंड के ऊपर लास्ट ईयर दो मैच खेले थे, जिसमें से एक मैच में बैटिंग आई थी जिसके अंदर पचास रन बनाए थे। अगर बैटिंग आती है तो जीएल का एक अच्छा ऑप्शन रह सकता है। एस सुजोय अगर खेलते तो ओपनिंग करने आ सकते हैं। वहीं देखो दोस्तों CSG की तरफ से Sanjay Yadav left arm orthodox bowling भी कर लेते हैं, यानी बॉलिंग बैटिंग दोनों कर सकते हो। लास्ट ईयर TNPL के अंदर टॉप स्कोरर था ये प्लेयर, कमाल का हिटर है, अगर आप चाहो तो आप सीवीसी भी ट्राई कर सकते हो। यू शशिदेव की बात करें, देखो दोस्तों इस साल बैटिंग बहुत नीचे कर रहे हैं यू शशिदेव, लेकिन लास्ट ईयर इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में पैंसठ रन बनाए थे, लेकिन उस टाइम ये प्लेयर चार नंबर बैटिंग करने आता था। अगर फिर से चार नंबर बैटिंग करने आएगा तो इंपॉर्टेंट रह सकता है, लेकिन इसकी बैटिंग थोड़ी नीचे आती है, इसलिए बैटिंग आने के चांस थोड़े कम हो जाते हैं। राजगोपाल सतीश की बात करें तो देखो दोस्तों इस प्लेयर की बैटिंग थोड़ी सी नीचे आती है, इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में पंद्रह रन है लास्ट ईयर, और अगर हम LKK के खिलाफ बात करें तो तीन मैचों में पिचहत्तर रन है। उसके बाद देखो दोस्तों इनकी तरफ से संतोष शिव अगर खेलेगा तो ओपनिंग करने आ सकता है, आर शिब्बी अगर खेलता है तो काफी अच्छे डोमेस्टिक रिकॉर्ड कैरी करता है, अगर खेलेगा तो इंपॉर्टेंट रह सकता है। सेफ ऑप्शन की बात करें, first choice Sai Sudharsan, second choice Shahrukh Khan और थर्ड चॉइस संजय यादव। ये तीन प्लेयर अभी के लिए मैं फिक्स मान के चल रहा हूं। अगर ग्रैंड लीग के अंदर किसी को रिस्क लेना हो तो यू शशिदेव पे रिस्क लिया जा सकता है और यू मुकलेश पे रिस्क लिया जा सकता है। और अगर यहाँ पे LKK की टीम सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करे उस केस के अंदर बी सचिन पे भी जीएल में रिस्क लिया जा सकता है। अब देखो दोस्तों अगर हम ऑलराउंडर की बात करें तो हमारे पास यहाँ पे Lyca Kovai Kings की तरफ से Kiran Akash right arm fast medium bowling कर लेते हैं, लास्ट के दोनों मैचों में एक एक विकेट निकाला है। अतीकुर रहमान की बात करें, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर और बैटिंग भी कर लेते हैं, हालांकि कोई खास कमाल नहीं कर पाए, लेकिन कभी कभार इनकी टीम इस प्लेयर को ओपनिंग करने भी भेज देती है। उसके बाद के गौतम थमराई है, दोनों मैचों में एक एक विकेट निकाला है, पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करने आएंगे। उसके बाद अगर हम बात करें तो के एम ओम प्रकाश है, इनको शायद खेलने का मौका नहीं मिलेगा। वहीं देखो दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे चेपक सुपर गिलीज की तरफ से तो बाबा अपराजित है, right hand batsman off break bowler, पहले मैच के अंदर उनतीस रन दो विकेट, लास्ट मैच में छियालीस रन एक विकेट। इस ग्राउंड के ऊपर दो मैचों में तिरानवे रन है और LKK के खिलाफ तीन मैचों में एक सौ नौ रन और पांच विकेट है। सीवीसी का भी एक अच्छा ऑप्शन रह सकता है। उसके बाद एच एस कुमार है, यानी हरीश एस कुमार है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कर लेते हैं, चार पांच नंबर बैटिंग भी करने आते हैं। देखो दोस्तों लास्ट वाले मैच में बारह रन दो विकेट थे, उससे पहले आठ रन एक विकेट है।
इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में तीन विकेट लिए हुए हैं और LKK के खिलाफ भी तीन मैचों में तीन विकेट है। लोकेश राज को खेलने का मौका मिलेगा तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकता है, पहले दो मैचों में मौका नहीं मिला था। उसके बाद बी ए अयप्पन है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कर लेते हैं, हालांकि खेलने का मौका नहीं मिला। अगर सेफ ऑप्शन की बात करें तो फर्स्ट चॉइस बाबा अपराजित है, सेकंड चॉइस हरीश एस कुमार है और थर्ड ऑप्शन की अगर हम बात करें तो आप किरण आकाश और के गौतम थमराई में से किसी एक के साथ जा सकते हो, वो आपकी पर्सनल चॉइस रहेगी। अब देखो दोस्तों, अगर हम बॉलिंग की बात करें तो हमारे पास लाइका कोवई किंग्स की तरफ से M Siddharth left arm orthodox bowling, last के दोनों मैचों में विकेटलेस, लेकिन अपने पूरे चार ओवर की बॉलिंग कर रहे प्लेयर, तो विकेट मिलने के चांस रह सकते हैं। उसके बाद J Subramaniam right arm leg break bowler, last match में एक विकेट लिया था। M Mohammed right arm fast medium bowling कर लेते हैं, ये भी विकेट निकाल रहे हैं, लास्ट मैच में एक दो विकेट भी निकाले थे। उसके बाद अगर हम बात करें तो वी युद्धवेश्वरम, अगर देखो दोस्तों इस प्लेयर को खेलने का मौका मिलता है ना तो प्लेयर बॉलिंग करेगा। आर दिवाकर को अगर खेलने का मौका मिलता है तो right handed batsman right arm medium bowling कर लेता है, यानी बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा। उसके बाद देखो दोस्तों, अगर हम सीएसजी की तरफ से बात करें, Rahil Shah left arm orthodox bowler, last match में दो विकेट, उससे पहले एक wicket. M Silambarasan left arm orthodox bowler, last match में विकेट नहीं, लेकिन उससे पहले वाले मैच में एक विकेट मिला था। वहीं इस ग्राउंड के ऊपर तीन मैचों में चार विकेट है और लाइका कोवई किंग्स के खिलाफ तीन मैचों में तीन विकेट है। Bhaskar Rocky off break bowler, last match में विकेटलेस, उससे पहले दो विकेट लिए थे। उसके बाद देखो दोस्तों एम विज्जू अरुल है, लास्ट मैच में इस प्लेयर ने बॉलिंग ही नहीं की थी, लेकिन उससे पहले वाले मैच में दो विकेट लिए थे। उसके बाद रामलिंगम रोहित है, दोनों मैचों में विकेट नहीं मिले, लेकिन right arm fast medium bowling करते हैं, तीन ओवर की बॉलिंग कर सकता है, पावर प्ले में अगर विकेट मिलता है पूरी चार ओवर की बॉलिंग भी कर सकता है। सेफ ऑप्शन की बात करें, देखो दोस्तों राहिल शाह सेफ है, एम सिलबासन सेफ है। उसके बाद अगर आप चाहो तो आप यहाँ पे जे सुब्रमण्यम और एम मोहम्मद दोनों के साथ जा सकते हो। जीएल के अंदर एम सिद्धार्थ को मौका दे सकते हो। जीएल के अंदर देखो दोस्तों यहाँ पे आप रामलिंगम रोहित को मौका दे सकते हो, और अगर आर दिवाकर खेले तो इस प्लेयर को आप याद से जीएल के अंदर ट्राई कर लेना, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है। अब दोस्तों हम यहाँ पे टीम और टिप्स की बात कर लेते हैं। मैंने बिल्कुल सेफ टीम बनाई है। विकेट कीपर में लिया है एन जगदीशन और जे सुरेश कुमार को, बैटिंग में लिया है संजय यादव, साई सुदर्शन और शाहरुख खान को, ऑलराउंडर में लिया है बाबा अपराजित और हरीश एस कुमार को, और बॉलिंग में लिया है एम सिलबासरन, राहिल शाह और एम मोहम्मद को। दस प्लेयर चूज किए, ग्यारह प्लेयर के गौतम थमराई हो सकता है, किरण आकाश हो सकता है, एम सिद्धार्थ हो सकता है, जे सुब्रमण्यम हो सकता है, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के सेफ ऑप्शन है साई सुदर्शन, शाहरुख खान, बाबा अपराजित और संजय यादव। ये जो चार है ये तो बिल्कुल सेफ, अगर आप चाहो तो आप इनमें से रोटेट कर सकते हो। तीन ग्रैंड लीग के बता देता हूं, एन जगादीसन, हरीश एस कुमार और जे सुरेश कुमार, ये आपके लिए जीएल में डिफरेंशियल निकल के आ सकते हैं सीबीसी के अंदर। बाकी देखो दोस्तों अगर आप चाहो तो आप ग्रैंड लीग के अंदर जे सुब्रमण्यम को मौका दे सकते हो, रामलिंगम रोहित को मौका दे सकते हो, यू मुकलेश को मौका दे सकते हो, ये प्लेयर थोड़ा और इंपॉर्टेंट निकल के आ सकता है, और यू शशिदेव को मौका दे सकते हो, वो आपकी पर्सनल चॉइस रहेगी, क्योंकि इन प्लेयरों के रिकॉर्ड थोड़े ठीक है लेकिन बैटिंग थोड़ा नीचे करने आते हैं। तो देखो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से Lyca Kovai Kings versus Chepauk Super Gillies के बीच होने वाले TNPL 2023 के मैच नंबर नौ की dream eleven team prediction, pitch report और प्लेइंग इलेवन। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।